हेलो दोस्तों स्वागत आपका नहीं इस नभी वीडियो में जिसमें हम देखने वाले बी अप्टेक वर्सेस बीडिजाइन इसकी फुल इंफॉर्मेशन देखने वाले वह भी आसान हिंदी में सब्सक्राइब देखने वाले लास में चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को भी लाइक कर देना कि कोई ऐसे वीडियो लाता रहता हो और यह वीडियो लास तक देखना है कि लास में मैं इसकी सेलर भी बताने वाला हो तो सबसे वहले रिखते ओवर यह देखिए जो बीएक टेक होता है इसका फुल पाउंज होता है एक अंडर व्रेजुएट कोर्स है प्रोपेशनल कोर्स के अंदर आता है यह और यह चार साल का कोर्स होता है जो इंजिनेरिंग आता है यह न बićते हैं न बीचे हैं इसमें लिख थिएउ जेुरका निधि然后 केले रिखते ही तो सायन्स में भी दिजिक्स चेमिस्ट्र मैतेमट्थ जो PCM या PCM भी जो गूप होता है वो आपको देना पड़ता है और इसमें हो सकते हैं आपको इंट्रांस एक्जाम भी देनी पड़ी जो बिएक के लिए 12 साइन्स पास होना थे तो इसमें गुरूप और बात करें थीज की जो बीडिजाइन की फीज होती हो लग नाइन्टी थाउजन से लेकि अगर अगर आप यह बात के बात न सकते हो बीडिजाइन अगर आप यह करते हो तो वह आपे जो आप डिजाइन डायरेक्टर बन सकते हो, फैशन डिजाइनर, एंटरपेनर भी आप बन सकते हो, और जो टेक्स्टाइल और सर्पेस डेवलोपर होते हैं तो वह भी आप बन सकते हो, अगर वह से देखोंगे तो दोनों का स्कूप बहुत अच्छा है, अगर आप दोनों इसे कोल भी कर सकते हो, आप कर लिजे आपको कोल भी दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि दोनों ही आपको डिजाइन के बारे में आपको अच्छी जॉब और आपको जो पोस्ट रोती है, वो भी अच्छी मिलेगी और पैकेज भी अच्छा मिलेगा, और इस सेलरी सेले के साध्याट लाग तका पैकेज मिल जाएगा, एक पर येर के लिए होता है, और एक एवरेज सेलरी निकली हुए हो सकता है, आपको इस से ज्यादा भी मिले या कॉम भी मिले, तो ये डिपेंट करता है कि आप कितना नौलेज हो, आप कोई सो कॉलेज से कर रहे है, और कर दो कितना नौलेज सेलरी निकली हो, आपको झालेज सेलरी निकली हो सकता है, बढुर। भी मिलेज। खर लाग, इस ज्यादा हो सकता है, और एक एक अ झाल